दोस्तों, आपके फेवरेट शो Udaariyaan में आगे क्या होगा, चलिए बात करते हैं, क्या कुछ देखेंगे आप एपिसोड में। नमस्कार, आप देख रहे हैं bollywood spy. दोस्तों, एपिसोड में हम देखते हैं कि fateh जो है वो Jasmine को घसीटता हुआ अपनी कार में ले जाता है और कहता है कि आज हम दोनों एक साथ प्यार में जान दे देंगे। वहां पर Tejo देखती है पर उसे कुछ नहीं समझ आता है कि आखिर हुआ क्या है। fateh फुल स्पीड में गाड़ी चलाता है और सामने से ट्रक आ रहा था। fateh शॉक्ड रह जाता है जब Jasmine भी अपना सीट बेल्ट निकालती है। fateh फिर ट्रक के एकदम करीब आकर गाड़ी मोड़ देता है। हम फिर दोस्तों देखते हैं Jasmine कहती है चलो ना जान देते हैं ना fateh, पर तुम्हारा तो इरादा ही बदल गया, मैं तो तैयार हूं ना जान देने के लिए। उसके बाद हम देखते हैं कि fateh जो है वो कसकर गले लगा लेता है Jasmine को। वहां पर Tejo फिर एक बार fateh को फोन कर करके परेशान होती है पर fateh नहीं उठाता है। हम आगे देखते हैं कि fateh Jasmine से कहता है कि क्यों करती हो ये सब। Jasmine कहती है कि वो बहुत प्यार करती है उससे। fateh कहता है कि फिर कभी मरने की बात मत करना। वहां पर Tejo जो है वो Jasmine को कॉल करती है। Jasmine फिर बहाना बनाती है कि उसे स्वीटी से पता चला कि सरप्राइज टेस्ट है और इसलिए fateh मुझे कॉलेज ड्रॉप करने आया। Jasmine फिर कहती है fateh को कि सबको सब कुछ सच कहना पड़ेगा, मुझे ऐसे लुका छुपी पसंद नहीं, आज Tejo को सब कुछ बता दो। अगले दिन सुबह हम देखते हैं कि fateh को समीर का कॉल आता है और Tejo को उर्वशी का। असल में fateh को Jasmine का कॉल आया होता है और Tejo को सिमरन का। दोनों एक दूसरे से झूठ बोलते हैं और कॉल अटेंड कर लेते हैं। वहां पर Jasmine जो है वो fateh को फोर्स करती है Tejo को सब सच बताने के लिए। Tejo फिर कहती है fateh से कि वो आज लंच के लिए नहीं आ सकती क्योंकि उसे उर्वशी के साथ जाना है। वहां पर फिर एक बार fateh और Jasmine मिलते हैं और फिर Jasmine का वही रहता है कि तुम Tejo को सब कुछ सच बता दो। वो आगे कहती है कि fateh के लिए उसने अपना Canada का सपना छोड़ दिया, गिप्पी से शादी को तैयार हो गई, सगाई पर अपनी उंगली काटी थी ताकि हम दोनों एक साथ हो सके। fateh कहता है कि तुम्हें मेरी फैमिली पसंद नहीं करती है, वो बहन जिसने तुम्हें बेइंतहा प्यार किया, तुम्हारी हर गलती को माफ किया, मेरी सबसे बड़ी मुश्किल में मेरा सहारा बनी और अब तो मुझे वो प्यार भी करने लगी है। हजारों मौतें मरता हूं मैं जब उसके आंखों में अपने लिए प्यार और विश्वास देखता हूँ। हजार झूठ बोले हैं मैंने उससे, फिर भी मुझसे प्यार करती है, केयर करती है मेरी। वहां पर हम देखते हैं कि Tejo बुज्जो के साथ घर लौट रही होती है और साथ में सिमरन के हाथ का बना हलवा लिए होती है। वहां पर Jasmine कहती है कि वो उसके बगैर नहीं रह सकती और फैमिली के लिए मुश्किल होगा एक्सेप्ट करना, हमसे नाराज हो जाएं, बात ना करें, घर से बाहर निकाल दे, पर आगे जाकर ठीक होगा सब। fateh कहता है कि मेरी फैमिली ने ऑलरेडी एक बेटी खोई है सिमरन दी, और अभी वो एक बेटा नहीं खो सकते। fateh कहता है कि कोई और रास्ता निकालते हैं, पर Jasmine रेडी नहीं होती है। दोस्तों, Jasmine फिर fateh से भाग जाने की बात कहती है out of country. Fateh shocked रह जाता है। वहां पर हम देखते हैं कि fateh की मां Tejo को और बुज्जो को साथ देखती है कार में। fateh की मां को शक होता है क्योंकि Tejo कहकर गई थी कि बच्चों को पढ़ाने जा रही है।
वहां पर मासी fateh के दिमाग में और शक डाल देती हैं। फिर हम देखते हैं fateh की मां Tejo से बात करती हैं। वहां पर मासी जो है वो अमरिक को कहती है कि Jasmine का fateh के साथ सीन चल रहा है और Tejo का भी अलग सीन चल रहा है बुज्जो के साथ। fateh की मां fateh को सब बताती है बुज्जो और Tejo के बारे में, पर fateh कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है। वहां पर हम देखते हैं कि Tejo का प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आता है और वहां से Jasmine गुजर रही होती है। Tejo Jasmine को बताती है, Jasmine शॉक्ड रह जाती है दोस्तों और एपिसोड खत्म हो जाता है। अब आगे देखना होगा दोस्तों क्या होता है, क्योंकि Jasmine अपनी जिद पर अटकी हुई है और यहाँ पर अब Tejo प्रेग्नेंट हो गई है और यहाँ पर अब Tejo प्रेग्नेंट हो गई है। आपको क्या लगता है ये जानकर Jasmine किस तरीके से फटेगी fateh पर? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए bollywood spy.